Hello everyone, welcome to Objective Adda. Objective Adda के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज ये वीडियो airforce group C के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे कि एक सेंटर पे ऐसा हो रहा है कि स्टूडेंट के पास में Admit Card आ रहा है और जब वो Admit Card ओपन करके देखते हैं तो उनके जहाँ पे Exam Date लिखी हुई आनी चाहिए वहाँ पे डेट वाला जो कॉलम है वो खाली पड़ा है। तो इस वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो रही है कि वहाँ पे एग्जाम टाइम तो उन्होंने मेंशन कर दिया कि आपके एग्जाम किस टाइम से लेकर किस टाइम के बीच में होने वाला है, लेकिन डेट नहीं की कि आपको एक्चुअल में एग्जाम देने आना कब है। तो इसको रिगार्डिंग बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हो रहे हैं कि अब हम जाए तो एग्जाम देने जाएँ कब। तो इसके जो भी आपके इस टाइप के अगर डाउट है या, या फिर आपके भी Admit Card के अंदर ये मेंशन आ गया है जो कि पूरा पूरा सेंटर वगैरह सब कुछ मेंशन किया हुआ है, लेकिन उसके अंदर एग्जाम की जो डेट है वो मेंशन नहीं की होगी, तो ये वीडियो आप जरूर लास्ट तक देख लेना, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम कब होने वाला है। अब चलो ये देख लेते हैं कि कौन से सेंटर पर ये प्रॉब्लम आ रही है। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में आप टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने से ये होता है कि कोई भी नई अपडेट आती है तो वहाँ से आपको नई अपडेट मिल जाती है। ऑलरेडी उसमें पाँच हज़ार के आसपास स्टूडेंट ज्वाइन है, तो आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो वहाँ पर पहले ही सोल्व हो जाती है। और अगर फिर भी आप हमसे पूछना चाहते हो तो आप हमें Instagram पे मैसेज करके भी पूछ सकते हो। अब चलो अपन एक एक करके समझने वाले हैं कि आखिरकार कौन से सेंटर ने स्टूडेंट के साथ में ऐसी मजाक की है कि उन्होंने अपने Admit Card के अंदर एग्जाम की डेट ही मेंशन नहीं की। वैसे Admit Card भी भेजने का सेंस ही क्या रहा, लेकिन कुछ स्टूडेंट जैसे और भी स्टूडेंट है जो हेल्प करते हैं उनकी वजह से थोड़ा सी हमने कोशिश की है कि आपका इस डेट को एग्जाम हो सकता है। बाकी देखो हंड्रेड परसेंट कोई नहीं कह सकता, क्योंकि अगर उन्होंने थोड़ा सा ऊपर नीचे भी कर दिया तो बाकी हमने कोशिश की है कि नाइन्टी नाइन परसेंट है ये वीडियो आपके लिए एकदम ही करेक्ट होने वाला है। क्योंकि जिन स्टूडेंट के पास में एयरपोर्ट स्टेशन कानपुर के जो Admit Card आए हैं उनके अंदर सिर्फ इसी सेंटर पे प्रॉब्लम आ रही है कि कानपुर के Admit Card के अंदर आपकी डेट मेंशन नहीं आ रही है। जैसे जो यहाँ पे लिखा हुआ है सिविलियन रिक्रूटमेंट दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए Admit Card है, किसके लिए, रिटर्न एग्जाम के लिए Admit Card है। अब जो कुछ इन्फॉर्मेशन है वो हाइड की हुई है, वैसे आपके लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं होती है, क्योंकि इससे आपको क्या करना है कि कौन से स्टूडेंट का Admit Card आया है, क्या नाम है, फादर नेम क्या है। आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है वो है कि ट्रेड। सबसे पहले आप यहाँ पे देखोगे इनका जो ट्रेड है कौन सा ट्रेड का है, MTS के ट्रेड का है। अब यहाँ पे आप देखो ध्यान देना, मैं अगर थोड़ा सा और भी जूम हो सकता है तो मैं आपको जूम करके भी बता देता हूँ। जैसे यहाँ आपको दिख रहा होगा ये वाला कॉलम है, वो है कि डेट ऑफ एग्जाम। इसको एकदम इन्होंने ब्लैंक छोड़ दिया कि डेट ऑफ एग्जाम आपके कोई भी नहीं है, बस आपको शिफ्ट मेंशन कर दी इन्होंने कि आपको सुबह साढ़े दस बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक बीच में एग्जाम होने वाला है। रिपोर्टिंग टाइम जो रहेगी आपके सुबह साढ़े सात बजे रिपोर्टिंग टाइम रहेगी। और जो सेंटर का एड्रेस था वो भी मेंशन कर दिया कि एयरपोर्ट स्टेशन कानपुर के अंदर एग्जाम देने आना है, लेकिन ये नहीं बताया कि आखिरकार एग्जाम देने आना कब है। जैसे वो भी दो दो जगह आप ये भी देखोगे, यहाँ भी इन्होंने डेट मेंशन की है और यहाँ भी डेट मेंशन की है, दोनों जगह इन्होंने डेट मेंशन की है कि इस डेट को आना है, लेकिन इन्होंने डेट लिखना ही भूल गई है कि आपको आना कब है। अब या फिर हर कोई स्टूडेंट वहां जाके पूछ भी नहीं सकता रोज रोज कि सर मेरे एग्जाम में डेट मेंशन नहीं है, मेरे Admit Card में डेट मेंशन नहीं है। और बाकी जो देखो क्वेरी है, चलो और भी कोई स्टूडेंट हो तो ये तो जरूर ध्यान रख लेना, अगर कोई एग्जाम कहीं भी सेंटर पे एग्जाम देने जाते हो तो कोरोना की गाइडलाइन वगैरह आपको जरूर फॉलो करनी है। और यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि जो भी हम जो सिलेक्शन करवाते हैं एकदम फेयर करवाते हैं, वो देखो सभी को ही पता है। और उसके बाद है कि आपको रिटर्न जो पेड या फिर बोर्ड लेके आना है, और जो डॉक्यूमेंट होते हैं नॉर्मली जो आपने फॉर्म भरते टाइम भेजे थे वही कि वही डॉक्यूमेंट लेके चले जाना, प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये Admit Card अपन ने देख लिया। उसके बाद में अगर देखो मैं आपको एक दो और भी Admit Card दिखाऊं, और भी एक स्टूडेंट ने हमारे पास में Admit Card सेंड किया था, इनका भी जो Admit Card है ये कहाँ का है, ये भी कानपुर का Admit Card है। यही सारे सारे प्रोसेस लिखा हुआ है, रिटर्न एग्जाम है। पोस्ट कौन सी पोस्ट की बात करें तो ये पोस्ट है, ये भी आपके MTS पोस्ट का ही Admit Card है। इनके यहाँ भी देखो जो ये डेट ऑफ एग्जाम है ये वाला कॉलम इन्होंने खाली छोड़ दिया है। मॉर्निंग टाइम है सुबह साढ़े दस बजे से साढ़े बारह बजे तक इन्होंने टाइम लिख दिया और एयरपोर्ट स्टेशन कानपुर में आपको आना है और साढ़े सात बजे आना है। लेकिन अब किस दिन आना है बस ये है भाई, आप अपने हिसाब से देख लो कि किस दिन आना है। ये इन्होंने मेंशन नहीं किया कि आपको जब अच्छा लगे आप तब आ जाना। तो ये देखो ये डेट दे दी। अब अपन जो कुछ Admit Card ऐसे देखेंगे जिनके अंदर डेट मेंशन की हुई है, जिससे आपको पता चल सके कि आपको कब जाना है। तो देखो अब जो बात करें तो ये जो Admit Card है इस Admit Card के अंदर जो आपकी डेट है वो मेंशन है। तो ये भी पहले सबसे पहले आप इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। यहाँ पे देख लो एयरपोर्ट स्टेशन कानपुर का ये डे और रिटर्न एग्जाम टेस्ट या फिर जो आपकी 2021-22 के लिए Admit Card है रिटर्न टेस्ट के लिए सभी को आपको पता चल गया होगा। अभी तक जो चीज़ें चल रही थी वही सेम है। कौन सी पोस्ट के लिए है तो ये आपके MTS की पोस्ट के लिए है। ये सब कुछ यहाँ तक सेम था। अब अगर जो बात करो जो इनके Admit Card के अंदर जो अलग है वो चीज़ ये अलग है कि इनका जो डेट ऑफ एग्जाम है वो क्या है, 6 फरवरी 2022 को डेट ऑफ एग्जाम होने वाला है। इसका मतलब है कि आपका जो Admit Card या फिर जो आपका कानपुर के अंदर जो MTS का एग्जाम है वो 6 फरवरी को तो होगा। ये ज़रूर ध्यान रख लेना कि एग्जाम कब होने वाला है, 6 फरवरी को होगा। और इनका जो एग्जाम है वो तो दोपहर को ढाई बजे से लेकर और साढ़े चार बजे के बीच में होगा और रिपोर्टिंग टाइम चार बारह बजे की रहने वाली है। एयरपोर्ट स्टेशन कानपुर के अंदर ही होगा। ये तो हमने देख लिया। इसके अलावा मैं चलो एक और Admit Card दिखा देता हूँ आपको जिसके अंदर भी डेट मेंशन की हुई है और ये है, ये मॉर्निंग शिफ्ट का है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो इसके अंदर एयरपोर्ट स्टेशन कानपुर का है। ये 2021-22 के लिए रिटर्न टेस्ट है, ये तो चलिए कॉमन हो गई, ये ऐसे ही बताना जरूरी था बस। ये है, ये आपके MTS का, ये भी आपको पता चल गया होगा। अब यहाँ पे देखो यहाँ पर आपके क्या लिखा हुआ है, ये भी कब होने वाला है, 6 फरवरी 2022 को ही आपके डेट ऑफ एग्जाम है, सुबह साढ़े सात बजे से है। और शिफ्ट क्या रहने वाली है, तो ये मॉर्निंग शिफ्ट के अंदर है। तो अभी जो पहले दो Admit Card दिखाए थे जिनके अंदर डेट या फिर जो मेंशन नहीं की हुई थी उनके दोनों ही एग्जाम थे वो मॉर्निंग शिफ्ट के थे। तो इसका मतलब छः तारीख को सुबह भी एग्जाम होगा, छः तारीख को दोपहर को भी एग्जाम होगा। लेकिन कुछ स्टूडेंट ने मैसेज किया है, जैसे कि उनका यहाँ पे पता चल गया होगा। देखो एक तो मैंने जो आइडिया लगा दिया आपको बता दिया है कि आपका एग्जाम कब होगा, छः फरवरी को होगा, तो आप इस हिसाब से जा सकते हो। लेकिन आज एक स्टूडेंट का जैसे वीडियो के नीचे एक मैसेज आया हुआ था कि उनका आठ फरवरी को भी एग्जाम है। तो ये मानना लेना कि अभी कंफर्म नहीं कह सकते कि जैसे आपका छः फरवरी को हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। जैसे कुछ स्टूडेंट का आठ फरवरी को है, लेकिन ये है कि जो शुरुआत होगा वो कब होगा, वो छः फरवरी से एग्जाम शुरू होने वाला है। तो आप छः फरवरी को जा सकते हो। अगर आपका आठ का हो जाता तो एक दिन आपको वहाँ पे रुकना पड़ेगा और फिर आप आठ फरवरी को भी एग्जाम दे सकते हो। लेकिन आपको कम से कम ये तो होगा कि ना, जब डेट का पता ही नहीं, उससे अच्छा कि डेट पता चल गई उसके बाद में तो आपको भी पता चल जाएगा कि मेरा चलो आठ को है या छः को है, लेकिन उसके हिसाब से जा सकते हो, आप पहले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका छः फरवरी से एग्जाम शुरू होगा। अब अगर कोई भी और भी स्टूडेंट है जिनके डेट एग्जाम में या फिर जो कॉल लेटर या फिर जो आपके पास Admit Card आया है इसके अंदर एक तो आपके Exam Date मेंशन नहीं की हुई है, या फिर आपके अगर कानपुर का Admit Card आया है और उसके अंदर Exam Date मेंशन की हुई है, अगर आपने MTS या फिर HKS के लिए अप्लाई किया है और Exam Date मेंशन की हुई है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना कि आपका जो Exam Date है वो छः फरवरी है या फिर आठ फरवरी है या फिर इन दोनों के अलावा भी कोई और Exam Date है, ताकि और भी जितने स्टूडेंट हैं जिनके डेट ऑफ एग्जाम नहीं लिखी हुई है उनको पता चल जाएगा कि उनका एग्जाम कब होने वाला है। इससे वो सभी की हेल्प हो जाएगी और आपकी भी इतनी सी ड्यूटी जरूर बनती है, इसमें कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है अगर आप डेट ऑफ मेंशन कर देते हो कि आपकी डेट ऑफ एग्जाम क्या है। इससे कॉम्पिटिशन कुछ ही नहीं बढ़ना। अगर किसी को ये लग रहा है कि मैं डेट बता दूंगा तो मेरे ज़्यादा स्टूडेंट आएंगे, ये मान के चलो कि जो स्टूडेंट आने वाला है वो आप डेट बताओगे तो भी आएगा, नहीं बताओगे तो भी वहाँ एग्जाम देने जरूर आएगा। अगर उसके मान लो आठ तारीख को एग्जाम है तो वो क्या होगा कि छः फरवरी को आ जाएगा, बस एक दिन उसको पहले आना पड़ेगा। बाकी जिस स्टूडेंट ने एग्जाम देना है वो एग्जाम देने जरूर आएगा। तो अगर आप एक बार मेंशन कर सको तो जरूर मेंशन कर देना कि आपके आठ फरवरी के और छः फरवरी के अलावा भी और किसी के Exam Date है या नहीं। और अगर किसी को नहीं पता चलता तो यही सभी से कहना है कि अगर आप एग्जाम देना चाहते हैं तो आप छः फरवरी को जरूर चले जाना एग्जाम देने। अगर आपका छः का नहीं होगा तो फिर आपको आठ का एग्जाम हो जाएगा। बाकी नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है कि आपके MTS का मोस्टली सभी का ही छः फरवरी को होगा। सिर्फ एक स्टूडेंट का कमेंट आया था कि उसका आठ फरवरी को है, बाकी जिन्होंने अभी तक Admit Card सेंड किए थे सभी के छः फरवरी को ही एग्जाम होने वाला है। तो अब आपको पता चल गया होगा। बाकी अगर और भी कोई क्वेरी हो तो आप Instagram पे मैसेज कर सकते हो। और आप हमें अगर आपको पता नहीं होगा आपके एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप OBJECTIVE ADDA की जो प्लेलिस्ट बनी हुई है airforce group C की, वो प्लेलिस्ट देख के वहाँ से पता कर सकते हो कि आपके एग्जाम के अंदर किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ में।